नमस्ते, मेरा नाम Dr. Manan Desai है। मैं CIMS HOSPITAL में कार्डियोवैस्कुलर सर्जरी में कंसल्टेंट हूँ। आज हम माइट्रल वाल्व में होने वाले रोगों के बारे में जानेंगे एवं उनके ट्रीटमेंट के लिए हमारे पास क्या ऑप्शंस हैं वो हम समझेंगे। माइट्रल वाल्व हार्ट के चार वाल्वों में से एक वाल्व है जो लेफ्ट साइड में आया हुआ है और लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में है। माइट्रल वाल्व में दो तरह की क्षति हो सकती है, या तो वो सिकुड़ के ठीक से खुल नहीं पाता जिसे हम माइट्रल स्टेनोसिस कहते हैं, या तो फिर वो ठीक से बंद नहीं हो पाता जिसे हम माइट्रल रिगर्जिटेशन कहते हैं। कुछ मरीजों में ये दोनों क्षति एक साथ मौजूद हो सकती है। माइट्रल वाल्व की बीमारी के लक्षण हैं सांस फूलना, खुद की धड़कन महसूस होना, जल्दी थकान होना, या फिर आगे जाके जब रोग बढ़ जाता है तब पक्षघात या पैरालिसिस भी हो सकता है, खांसी में खून भी आ सकता है और वज़न कम हो सकता है। माइट्रल वाल्व के रोग का हम दो तरीके से इलाज कर सकते हैं, या तो सिकुड़े हुए वाल्व को हम बलून से बड़ा कर सकते हैं या फिर हम उसका ऑपरेशन कर सकते हैं। माइट्रल वाल्व के ऑपरेशन दो तरह के होते हैं, एक होता है जिसमें हम वाल्व को बदल देते हैं और दूसरा होता है जिसमें हम वाल्व को रिपेयर करते हैं। जब बात आती है माइट्रल वाल्व को बदलने की तो हमारे पास दो ऑप्शन होते हैं, या तो मैकेनिकल वाल्व या फिर बायोप्रोस्थेटिक वाल्व। ये आप देख सकते हैं एक मैकेनिकल वाल्व है जो कि स्पेशलाइज्ड मटेरियल पायरोलिटिक कार्बन से बना हुआ है। ये दूसरा वाल्व जो आप देख रहे हैं वो जानवर के टिश्यू से बनता है और इसे हम बायोप्रोस्थेटिक वाल्व कहते हैं। अब हम समझते हैं जो हमारे पास दूसरा ऑपरेशन का ऑप्शन है माइट्रल वाल्व रिपेयर, उसके बारे में। माइट्रल वाल्व रिपेयर में हम जो हमें भगवान का दिया हुआ वाल्व है उसी में ऑपरेशन करके उसे ठीक करते हैं और एक रिंग लगाकर उसे स्टेबलाइज करते हैं। CIMS HOSPITAL में सभी आधुनिक उपकरण उपलब्ध होने के कारण हम यही ऑपरेशन छोटे छिद्र से भी कर सकते हैं।